हेलो डियर लर्नर फ्रेंड्स, इस ट्यूटोरियल में हम Trapped स्टोरी को स्टडी करने चल रहे हैं और ये Sigrun Srivastava जी की है, जो कि एक इंडियन ऑथर है। She was born in Germany और उन्होंने बच्चों के लिए काफ़ी किताबें लिखी हैं और जो इनकी स्टोरीज़ हैं वो सोशल कंससनेस और इन्वायरमेंट इकोलॉजिकल कंसर्न्स को काफ़ी एड्रेस करती हैं। बच्चे पढ़ते हैं और काफ़ी कुछ उनसे लेसन्स लेते हैं। ऐसे ही एक स्टोरी है Trapped, यानी जब हम कहीं फंस जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं। अब वो कोई सिचुएशन हो सकती है, मतलब कि कोई ऐसी सिचुएशन हो जिससे हम बाहर ना निकल पा रहे हो, या किसी की प्लानिंग का शिकार हो गए, मतलब उसने प्लान बनाया हो, जाल बनाया हो कि आप उसकी बातों में, उसकी चालों में फंस जाएं। तो any situation, physical, mental, spiritual, मतलब कहीं पे भी आप you are not able to escape from that. तो इस स्टोरी में बढ़ते हैं। उसके पहले जो आपकी बुक में दिया गया थोड़ा बहुत हमने यहाँ पे दिया हिस्सा, और चूँकि हमारे पास पी डी एफ्स जो ओनर्स हैं बुक के, पब्लिशर्स को नहीं देते हैं, तो हमें टाइप करना पड़ता है। और इसमें ये जो कटिंग है ये दिखा रही है किस प्रकार से जो एनिमल्स हैं वो कभी कभी ह्यूमन एरियाज़ में आ जाते हैं और उसके कारण क्या है कि फॉरेस्ट डिक्रीज़ हो रहे हैं, और जो कोई वाइल्ड एनिमल्स आ जाते हैं जो कि ह्यूमंस को नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो समटाइम्स दे अटैक आल्सो। तो इस तरह के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको ध्यान में लाने हैं। क्या वो खुद ह्यूमन से डरते हैं या वो अपने ऑफ स्प्रिंग, मतलब अपने जो उनके, मतलब जैसे आप अपने पेरेंट्स के बच्चे हैं वैसे उनके भी होते हैं, तो उनको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं जानवरों को, मतलब उससे रिलेटेड कुछ है आपकी बुक में होगा, आप उसे देख लीजिएगा। हेडिंग्स है ना, farmers attack by wild cat, elephant का यहाँ पे है, लेपर्ड का अटैक है 5 ईयर ओल्ड चाइल्ड। तो ऐसा क्यों होता है ये आपको सोचना है। तो चलिए इस स्टोरी में आगे बढ़ते हैं और आप देख रहे हैं शुरू में ही बोल्ड लेटर्स में द बियर, एक भालू की कहानी है। Padded down the village path, गांव में जो रास्ता बना था उस पर चला जा रहा था। पैडेड का मतलब ये है कि उसके जो पैर होते हैं ना वो गद्देदार होते हैं, इसलिए पैडेड लिखा है। और and stopped to sniff the air, तो वहीं पे कहीं पे रुकता है और आसपास अपने जो नाक है उससे सूंघने की कोशिश करता है कि भाई आसपास क्या हो रहा है ना। इनकी जो स्निफिंग पावर होती है उन्हें कुछ इन्फॉर्मेशन जरूर देती है। The village lay sleeping in the hot, गर्मी का महीना था और आफ्टरनून था, काफ़ी गर्मी में लोग सो जाते हैं दोपहर में, स्लीपिंग। नथिंग मूव्ड, कुछ भी वहाँ पे हलचल नहीं थी, एक्सेप्ट के अलावा द लीव्स, पत्तियों के अलावा, वो भी नीम ट्री। तो दोपहर का समय था, गर्मी का, समर का सीजन था, लोग सो रहे थे अपने घरों में और ये भालू वहाँ पे घूम रहा था सड़क पर, जो गांव में जो रास्ते बने होते हैं ना, और नीम के पेड़ की पत्तियां हिल रही थी, इसके अलावा कहीं कुछ भी नजर नहीं आ रहा था, because the humans were sleeping mostly. The bear walked on, वो चलता चला गया। He was young and chubby, एक तो कम उम्र का था, मतलब हमें कह सकते हैं कि भालू का बच्चा कुछ बड़ा रहा होगा, छब्बी, खूब फूले फूले गाल थे उसके।
ब्लेड्स ऑफ ग्रास, ग्रास की जो जो ग्रास जो होती है ना, तो ग्रास ऐसे ऐसे उगी होती है, तो ये जो इसकी जो ये जो निकली होती है ऊपर की तरफ, ये ब्लेड्स होती हैं। Blades of grass lay knotted, knotted मतलब आपस में गुथी हुई थी, है ना, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके आपस में गुथी हुई। तो ये जो घास जो है ना, उसके सॉफ्ट शाइनिंग ब्लैक फर, यानी जो भालू था वो ब्लैक कलर का था, हम्म, वैसे सफ़ेद भी होते हैं शायद, पता नहीं। तो उसके जो फर थे ऊपर जो रोएदार बाल होते हैं, तो उनमें जो जो घास थी वो उसमें काफ़ी ज़्यादा फंसी हुई थी। हिज स्मॉल ब्लैक आई, छोटी छोटी काली काली आंखें, स्पार्कल्ड, चमक रही थी दूर से ही। क्यूरियोसिटी, देखिए बच्चों, when we want to know something, want to find more, तो वो जो हमारी फीलिंग्स होती है उस समय हम कुछ जानना चाहते हैं, कुछ और समझना चाहते हैं, क्या हो रहा है, क्या है, क्या, you want to know more, तो क्यूरियोसिटी होती है। तो उसकी आंखें आसपास क्यूरियोसिटी से नज़र आ रहा था कि वो आसपास जानना चाहता है कि मैं कहाँ पहुँच गया हूँ, क्या है, सेफ हूँ कि नहीं हूँ, है ना। तो वो परखने की कोशिश कर रहा था। When he arrived at an open gate, और उसके बाद वो चलता चलता एक ओपन गेट के पास पहुँचा। पीप्ड, पीप्ड का मतलब आप जानते हैं, झांक कर देखना। The gate opened on a fairly wide courtyard. Fairly मतलब होता है काफ़ी, कुछ, वाइड मतलब चौड़ा, तो अच्छा खासा चौड़ा कोर्टयार्ड था, मतलब जो अहाता था ना, जैसे बाउंड्री आप कह सकते हो, गेट यहाँ पे बना है, घुस गया तो चारों तरफ दीवार दीवार है तो यार्ड बन जाएगा। An old woman was sitting on a cot, तो वो बाहर खटिया पर बैठी हुई थी। A girl sat near the cot, उसकी खाट के पास एक लड़की भी बैठी हुई थी। स्क्रबिंग अ ब्रास प्लेट, तो देखिए ब्रास की बनी हुई जो प्लेट है, मतलब पीतल, ब्रास मेटल होता है पीतल, तो उसको वो घिस रही थी विद ऐश एंड सैंड। तो देखिए गांव है तो वहाँ पर जो राख होती है ना, चूल्हे की राख या अंगीठी की राख और मिट्टी मिला के उससे बर्तन साफ किए जाते हैं, तो वो साफ कर रही थी, चमका रही थी उसको, मतलब खूब मांज रही थी। द पॉलिश्ड प्लेट स्पार्कल्ड, तो उसकी वजह से जो वो मांज रही थी तो काफ़ी कुछ चमक गया था, तो वो उसकी चमक सूरज का जो बारह बजे के आसपास का ना मिड डे का समय था, तो चमक रही थी, स्पार्कल कर रही थी वो जो पॉलिश बर्तन जो साफ किया था, ग्लेयर, ग्लेयर मतलब चमक। From it hit the bear's eyes, तो देखिए बर्तन है काफ़ी कुछ चमक रहा है, तो सूरज की रोशनी उस पर पड़ी तो रिफ्लेक्ट हुई, तो उसकी आंखों में जाकर लगी। तो जब उसने किसी घर के अंदर शायद घुस रहा है और वहाँ पे बाहर ये सब कुछ हो रहा था, तो बर्तन देख रही थी, चम चमक रहा था अच्छा खासा, और उसकी आंखों में जाके चमक पड़ी। ही फर्ड सॉफ्टली, देखिए फर आप जानते हैं ना, जो आवाज़ होती है बिल्ली वगैरह की, बिल्ली की तो म्याऊं होती है, उसको भी फर ही कहा जाता है। उसी प्रकार से भालू भी प, उसने हल्की सी आवाज़ निकाली, सॉफ्टली मतलब हल्के से। आवाज़ सुनते ही लड़की ने देखा कौन है। The dish fell from her hand, भालू को देखते ही शायद वो डर गई और जो उसकी जो थाली जो धो रही थी उसके हाथ से गिर गई, थाली या तस्तरी जो कुछ भी है। अब वो चिल्लाई, श्रीक का मतलब होता है चिल्लाना, और क्या चिल्लाई, बालू, What noise was that? ये कैसी आवाज़ थी? The young bear was puzzled. अच्छा, वो भालू हमको लगता है पहली बार गांव में आया होगा, तो वो पजल्ड था, उसे समझ में नहीं आ रहा, तो डर भी गया था। ही ड्रू बैक, ड्रू का मतलब पीछे हो जाना, उसने पैर पीछे घसीट लिए। ड्रू बैक का मतलब पीछे हो जाना। ड्रॉ मतलब होता है उससे खींचना। हम्म, आप ड्राइंग बनाते हो तो पेंसिल से ब्रश से खिंचाई करते हो ना, ऐसे खींच खींच बनाते हो। और ड्रॉ मतलब अगर हम बैक लगा देंगे तो पीछे हटना, एक कदम दो कदम पीछे हट गया। बट लेकिन एज क्विक एज लाइटनिंग, मतलब जैसे बिजली कड़कती है ना तुरंत, तो बहुत जल्दी से तुरंत ही, वेरी फास्ट। देखिए बच्चों, यहाँ पे सिमिली का यूज हुआ है ना, आपने फिगर ऑफ स्पीच पढ़े होंगे, क्योंकि एज क्विक एज यहाँ पे कंपेयरिंग की जाए, जैसे लाइटनिंग जैसे फास्ट होती है ना, तुरंत रोशनी चमकती है, लाइट जलाते हुए तुरंत आ जाती है, तो बिजली की फुर्ती से there was an outbreak. Outbreak का मतलब होता है किसी चीज़ का छिड़ जाना, जैसे युद्ध का छिड़ जाना। आपने मधुमक्खी के छत्ते में हाथ डाल दिया, कुछ कर दिया, तो तुरंत मधुमक्खियाँ जब छेड़ देते हो तो एक आउटब्रेक होता है और मधुमक्खियाँ तुरंत बाहर निकल के अटैक करने की कोशिश करती हैं। तो अचानक किसी चीज़ का शुरू हो जाना, दैट इज आउटब्रेक। तो शोर गुल मचने लगा। ही सेंट सडर्स, शडर मतलब कपकपी, बेचारा डर गया। और थ्रू हिज बोन्स का मतलब होता है हड्डियों तक उसका डर, कपकपी छूट गई, तो इसका मतलब वो बहुत ज़्यादा डर गया। डॉग्स, उसे लगा जैसे कुत्ते आसपास मुझे दौड़ाने वाले हैं। Suddenly he could smell danger. Smell danger का मतलब होता है कि उसे खतरे का एहसास हुआ कि आसपास खतरा है। ही टर्न्ड हेस्टली, हेस्टली मतलब जल्दी से तुरंत वो मुड़ा टुवर्ड्स द रोड, वो गेट वोट छोड़ के पीछे मुड़ गया। That led to the forest, और तुरंत वो फॉरेस्ट की तरफ भागने की कोशिश करने लगा। इसका मतलब वो कहाँ से आया था? फॉरेस्ट से आ गया था। और उसकी जो क्यूरियोसिटी थी, है ना, कि क्या है आगे चल के देखते हैं, फॉरेस्ट के आगे सारी चीज़ें क्या है, गांव है क्या है, उसे क्या पता। तो फॉरेस्ट में तो नॉर्मली रहता था, तो नॉर्मली जहाँ रहते हैं वहाँ कौन सी क्यूरियोसिटी है, क्यूरियोसिटी तो नई जगह होती है। तो बेचारा वापस लौटा, लेकिन तब तक लेट हो चुकी थी, काफ़ी देर हो गई थी। और ये जो आउटब्रेक ऑफ नॉइज़ था, ये कुत्तों का था, किसका था, वो तो आगे पता चलेगा। The road seemed full of humans, seemed का मतलब लगना, प्रतीत होना। जो सड़क थी उस पर आदमी ही आदमी नजर आ रहे थे, मतलब सब लोग उसकी जो आवाज़ सुन के बाहर आ गए थे, क्योंकि वो लड़की चिल्लाई थी ना। द क्राइज जो उनकी चिल्लाने की आवाज़ थी, रैंग मतलब गूंज रही थी, जैसे घंटियों की आवाज़ गूंजती है ना हवाओं में। और एमिडिस्ट का मतलब होता है बीच में, डॉग्स मतलब कुत्ते, तो कुत्ते भी भौंक रहे थे, है ना, और साथ में आदमी भी चिल्ला रहे थे। Swinging his head from side to side, swing मतलब होता है, मतलब एक प्रकार से जैसे पेड़ हवा में झूमता है ना, हवा में झूलना। उसने साइड टू साइड अपना सिर इधर घुमाया, फिर उधर घुमाया। द बेयर पुश्ड फॉरवर्ड, और फिर वो आगे बढ़ा। कहाँ जा रहा था वो? जंगल की तरफ जा रहा था। He ran he as fast as he could, जितना वो दौड़ सकता था तेजी से उतना दौड़ा। Over open drains and garbage, अब उल्टा सीधा दौड़ रहा है ना, नालों के ऊपर से, कूड़े के ढेर के ऊपर से, डंप माने ढेर, गार्बेज माने कूड़ा करकट। Through the cloud of dust, अब चूंकि वो भाग रहा था और लोग भी पीछे थे, और गांव का जो आप एरिया होता है वहाँ मिट्टी होती है, डस्ट होता है ना, पक्की सड़कें अंदर कहाँ होती है गाँव के अंदर, तो एक प्रकार से धूल का खूब धूल उड़ने की वजह से जैसे धूल का गुबार या धूल के बादल आसपास, जो बच्चे शहर में रहते हैं वो नहीं जान पाएंगे, जो गांव के आसपास रहते हैं, मिट्टी में चले हैं, वो जान सकते हैं कि हाँ ऐसा कुछ हो सकता है। He saw them coming towards him. He का मतलब उसी बेयर ने देखा कि सब उसकी तरफ चले आ रहे हैं। गैंग का मतलब यहाँ पे ग्रुप ऑफ चिल्ड्रन, बच्चे थे वहाँ पे, विद रेज्ड स्टिक्स, और हाथ में उन्होंने छड़ी वगैरह ली हुई थी, और डॉग्स भी उनके साथ दौड़ रहे थे, और क्लोज ऑन देयर हील्स। देखिए क्लोज ऑन देयर हील्स ना, इसमें ईडियम है जिसका मतलब होता है कि बस आपके पीछे ही नज़दीक। गेट हिम, पकड़ो पकड़ो। द वॉइसेस इकोड, गूंज रही थी। लेंस मतलब जो गांव की जो गलियां होती हैं, गेट हिम गेट हिम, पकड़ो पकड़ो, इस टाइप से। The bear did not understand the cries, तो उसे अब <laughs> अंडरस्टैंड द क्राइज का मतलब होता है कि उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वो लोग क्या चिल्ला रहे हैं। अरे भाई भालू है, कहाँ से बच्चों की बात जानेगा। But the wild barking of the dogs terrified him, लेकिन हाँ डॉग्स तो एनिमल था और ये भी एक एनिमल था, तो उनकी बार्किंग को समझ रहा था ये कुत्तों की जो भौंकना भौंकने की जो आवाज़ है वो उसको डरा रही थी। टेरिफाइड मतलब डराना। He wanted to get away somehow from the dogs, और किसी भी तरह से बच्चों की वजह वो इस डॉग से भाग जाना चाहता था। एंड स्क्रीम्स, ये जो बच्चों की जो चिल्लाहट थी ना, स्क्रीम का मतलब ये होता है चिल्लाना। But his efforts were in vain, in vain का मतलब होता है बेकार में, व्यर्थ, किसी मतलब का नहीं। तो उसकी जो एफर्ट्स थे, जो उसकी कोशिशें थी, वो सब बेकार हो रही थी। कंफ्यूज्ड विथ टेरर, क्योंकि भालू बहुत तेज भागता नहीं ना, कंफ्यूज विथ टेरर, डर की वजह से कंफ्यूज हो गया, क्या करें क्या ना करें, वो अपना रास्ता ही भूल गया। आप ध्यान रखें बच्चों, भालू भाग रहा है। He rushed into a lane that led to square, तो वो गलती से he rushed into a lane, lane मतलब उसकी गली, गांव के किसी गली में वो घुस गया भागते भागते, और वो गली उसे स्क्वायर तक लेके गई। स्क्वायर का मतलब होता है कि चौराहा, जहाँ पे आपको इस तरह से रास्ते मिलते हैं, इधर भी जा रहा है, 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 पहुँच गया, अब कहाँ किस तरफ जाए। और डिड नॉट लीड एनीवेयर, और स्क्वायर में पहुँचने के बाद वो कहीं पे भी समझ में नहीं आ रहा था कहाँ जाए वो। और ये क्लोज्ड था, मतलब लीड एनीवेयर का मतलब डिड नॉट लीड एनीवेयर, पता नहीं ये रास्ता कहीं कहने का मतलब यहाँ पे है, इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि वो जहाँ पहुँचा है तो इस टाइप से एरिया है और बीच में कुआं बना हुआ है, क्योंकि इसमें लिखा है ना कि ड्राई वेल। तो अब कुएं की वजह से यहाँ पे एक रास्ता, दो रास्ता, तीन रास्ता, चार रास्ता, इस तरह की सिचुएशन बन गई ना, लेकिन ये कहीं नहीं जा रहे थे क्योंकि यहाँ पे दीवारें थी। That is why square, square के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कोई ऐसी सेंटर पोजीशन हो जो यहाँ पे हमको इस तरह से डायग्राम बनाने में मदद करे, समझाए कि हाँ यहाँ पे स्क्वायर है। तो यहाँ पे इसकी जगह कुआं था। तो चारों तरफ दीवारें थी, है ना, वॉल्ड, वॉल को इन्होंने यहाँ पे वर्ब बनाया है ना, दीवार से घेर देना, वॉल्ड ऑन ऑल साइड्स, और विद एन ओल्ड ड्राई वेल, वहाँ पे एक सूखा हुआ पुराना समय का बना हुआ कुआं था, पानी नहीं था उसके अंदर, है ना, मिडिल में। The bear reached the well, वो कुआं तक पहुंचा, एंड लुक्ड अराउंड, और आसपास देखा, अब क्या करे क्योंकि फंस गया ना, अब कहाँ जाए वो। There was no place to hide, छुपने की कोई जगह नहीं थी। ही वॉज Trapped. अब यहाँ जाके पता चलता है कि वो ट्रैप हो गया। कैसे ट्रैप हो गया? एक तो दीवार है, वो जा नहीं सकता और यहाँ से वो आ चुका है, पीछे मुड़ नहीं सकता, पीछे जो है डॉग्स हैं, और चिल्ड्रन हैं जिन्होंने हाथों में छड़ी वगैरह ली हुई है, अब क्या करे वो, और कूद के बाहर भी नहीं जा सकता और यहाँ पे कुआं है। Now he is trapped. The children began to throw stones. अब बच्चों की पास जाने की तो वो हिम्मत नहीं हो रही थी, तो उसके ऊपर पत्थर फेंकने लगे। द डॉग्स डग, देखिए बच्चों ये जो स्टोरी इन्होंने लिखी है ना, ये सोशल कॉन्शसनेस और एनिमल्स के प्रति हमारा रवैया क्या है वो यहाँ पे शो हो रहा है कि बच्चे ऐसे ही करते हैं, क्या ये सही है कि नहीं है, क्या सारे बच्चे ऐसे होते हैं, वो हमें समझना है। The dogs dug their teeth, और जो कुत्ते थे वो अपने दांत, क्योंकि उनको तो डर लगना नहीं है और बाई नेचर वो भालू का पीछा कर सकते हैं, उन्होंने अपने डग माने गड़ा देना, दांत उसके हिंड माने पीछे वाले पैर में गड़ा दिए। ओफो। The bear shook himself free, लेकिन किसी तरह से सेक का पास्ट टेंस से सूख मतलब हिलाना, तो बियर ने किसी तरह से अपने पैर को हिला उला के अपने को फ्री किया और hit them with a paw. बच्चों जो भालू होता है ना, बियर होता है ना, वो ताकतवर होता है काफ़ी ज़्यादा, तो उन्हें झटके से छुड़ाया अपने आप को, अपने पाव मतलब पंजा। दे फेल बैक, तो कुत्ते जब उसने ऐसे करके लात मारी होगी पीछे, तो कुत्ते पीछे धड़ाम से गिरे। विद वन लीप, एक कूद से ना, लीप यानी कूद, ही डिसअपियर्ड इन द वेल। बेचारा करता क्या ना मरता ना, एक तरफ कुआं एक तरफ खाई, वो बेचारा कुएं में ही कूद गया बचने के लिए, डर के मारे बुरा हाल होगा। The children bent over the rim. अब देखिए जो कुआं है, जैसे यहाँ पे हमने शुरू में डायग्राम दिया था, है ना, तो ये जो है ना, ये पूरी उसकी रिम है जो बनी हुई है इस तरह, है ना, दिस इज द रिम। तो बच्चे ऊपर से झांक कर देखने लगे और नीचे पत्थर फेंकने लगे, है ना, ईंटें फेंकने लगे, छड़ी फेंकने लगे। Well the bear angry and terrified, bear बेचारा गुस्सा भी था, देखो मतलब मेरा कोई नुकसान, मैंने किसी को हर्ट नहीं किया, हम्म, ये लोग मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। एंड टेरिफाइड, बहुत डरा भी हुआ था, स्नॉर्ड, गुर्रा रहा था नीचे से। जब बच्चों, जब जानवरों पे भी एनिमल्स किसी भी बन आती है तो लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं, चाहे वो चूहा ही क्यों ना हो। जब समझ जाता है कि मेरी मौत निश्चित है तो फिर वो अटैक करता है। ऑल ऑफ ए सडन अचानक द स्टोन्स स्टॉप फॉलिंग, लेकिन अचानक जो पत्थर ऊपर से आ रहे थे वो रुक गए। हम्म, ये तो चमत्कार हो गया, क्योंकि क्या बात है कि जो बच्चों ने पत्थर रो-, मारने रोक दिए, क्या पत्थर खत्म हो गए थे क्या? And the cries and shout stop, लोगों ने चिल्लाना भी बंद कर दिया, है ना, साउट्स भी बंद हो गई। द वुंडेड मतलब घायल, एंड फ्राइटेंड डरा हुआ, बेयर लुक्ड अप, उसने ऊपर की तरफ देखा, ये क्या हो गया, कैसे शांति हो गई। A single human face bent down, एक सिंगल ह्यूमन मतलब सिर्फ एक ही व्यक्ति ने का चेहरा नजर आया जो नीचे झुककर देख रहा था टॉप से। He heard the sound of her kind and gentle voice, उसने मतलब भालू ने उसकी आवाज़ को सुना। हर का मतलब इसका मतलब कोई लेडी है, काइंड एंड जेंटल वॉइस, उसकी आवाज़ में काइंडनेस थी, जेंटलनेस थी, मतलब आवाज़ बहुत ही पोलाइट थी, आवाज़ की जो टोन थी वो काइंड थी, ऐसा नहीं लग रहा था कि किसी को थ्रेटन करने के लिए, धमकाने के लिए बोला जा रहा हो, ए ए बाहर आओ, ए क्या हो गया आपको, है ना, ऐसे टोन। देखिए बच्चों यहाँ पर ये भी हमें देखना है कि जो एनिमल्स होते हैं जो हमारी भाषा नहीं समझते हैं, But they are they have also brain, they have also heart. वो हमारा अप्रोच हम कैसे कर रहे हैं वो समझ जाते हैं कि वो हमारे साथ हम कैसा उनसे साथ ट्रीट कर रहे हैं, उस हिसाब से हमसे वो वो हमसे फिर हमसे इंटरेक्ट करते हैं। डॉग डॉग जो है एक बहुत ही फेमस मतलब पेट है। आपके यहाँ हो तो आप आजमा सकते हैं कि किसी भी को प्यार से थपथपाइए किसी भी जानवर को तो किस तरह से रिएक्ट करता है, और थप्पड़ मार के देखिए तो किस तरह से रिएक्ट करता है, पूंछ पाँच खींच के देखिए काट लेगा। And felt that somehow this was a friend. तो उसकी जेंटल वॉइस से सब कुछ शांति हो गई थी, तो वॉइस से अंदाज़ा लगाया बोलने के तरीके से कि हाँ किस कुछ भी कहो, समहाउ ये कोई मेरा कोई फ्रेंड ही नज़र आ रहा है। फ्रेंड का मतलब जो आपको नुकसान ना पहुंचाए बल्कि आपकी केयर करे, आपके बारे में सोचे, वही फ्रेंड है। There was something in her voice, उसकी आवाज़ में कुछ तो था। दैट कंफर्टेड, कंफर्ट माने आराम होता है, यहाँ पे कंफर्ट का मतलब होता है कि उसको दिलासा देना, उसको सांत्वना देना कि कम से कम ये तो मुझे नुकसान नहीं पहुँचाएगी। He stopped snarling, उसने गुर्राना बंद कर दिया। ऐसे ही होता है। ये जो बच्चे, ये जो हर है ना, ये एक लड़की है। अब देखिए जो यहाँ पे बच्चे थे है ना एक तरफ, और ये गर्ल जो है एक तरफ। अब देखिए दोनों के ट्रीटमेंट में कितना अंतर है। यहाँ पे काइंडनेस है, जेंटलनेस है, केयर की भावना है, भालू फंसा हुआ है, सिंपैथी है, और ये सब जो है अटैकिंग है। इनका जो बिहेवियर है वो वाइल्ड है, वायलेंट है, है ना, और इलॉजिकल भी है। मतलब बेचारा भाग रहा है और आप उसे इस तरह से परेशान कर रहे हो। That's better the girl said. लड़की ने कहा अब बढ़िया है, मतलब उसने जो गुर्राना बंद कर दिया ना, शांत हो गया। पुअर बेयर, बेचारे भालू, how tired you must be, तुम कितने थके हुए होगे ना। ना सिट डाउन एंड वेट, देखो जहाँ हो तुम बैठ जाओ और थोड़ा सा इंतजार करो। I will get you out of this, मैं गेट यू आउट, मैं तुम्हें बाहर निकालूंगी। दिस मतलब इस ट्रैप से बाहर निकालूंगी। She turn round and looked at the children, वो पीछे मुड़ी और उसने बच्चों पे देखा जो वहाँ पे बवाल मचाए हुए थे। They had moved away from the well, अब उस लड़की के आने के बाद वो थोड़ा सा वेल से अलग हट गए थे, तभी तो एक ह्यूमन सिंगल ह्यूमन फेस उसमें लिखा है नजर आया था। वेल when she arrive, जब वो वो आई तो बाकी सब हट गए। Everybody held her in high, अच्छा देखिए ये जो लड़की है, अब इसका करेक्टर यहाँ बताया गया है कि everybody held her in high regard. Regard मतलब सम्मान, रिस्पेक्ट, इज्जत, मान, बहुत मानते थे। ऐसे होल्ड का मतलब थामना होता है, लेकिन किसी चीज़ को आप बहुत सम्मान देते हैं तो आप इस तरह के सेंटेंस यूज करते हैं ना, होल्ड इन हाई रिगार्ड। तो held her in high regard, देखिए इसकी क्या वजह रही होगी, उसके अच्छे काम रहे होंगे। And the children knew that their bear chase would displease her. अच्छा बच्चे इस चीज़ को जानते भी थे कि उनका जो बेयर चेज है, मतलब कि चेज मतलब पीछा करना, तो भालू का पीछा करते करते बेचारे को फंसा दिया और फिर भी चैन नहीं ले रहे हैं। डिसप्लीज, डिसप्लीज को मतलब ना खुश कर देना, गुस्सा दिला देना। तो बच्चों को लगे कि वो जो भालू को यहाँ पे ले आए हैं, फंसा दिए, इससे खुश नहीं होगी। और लगता है दीदी उदी है क्या उनकी। व्हाट्स गोइंग ऑन हेयर, यहाँ क्या हो रहा है। She asked them, why are you torturing this animal, तुम इसको क्यों टॉर्चर कर रहे हो, क्यों सता रहे हो इस जानवर को। He has done you no harm, इसने तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है। You ought to be ashamed, ought to का मतलब जरूर चाहिए आपको, ऐसा करना चाहिए, आपका फर्ज बनता है, कर्तव्य बनता है। You ought to, you ought to be ashamed, अरे तुम्हें शर्म आनी चाहिए अपने आप पे। गो अवे, जाओ, take the dogs with you, और अपने कुत्तों को लेके जाओ यहाँ से। मीरा दीदी, अच्छा बच्चों याद रखो मीरा दीदी हैं ये दीदी, और कितनी प्यारी दीदी हैं, है ना। आप उनके करेक्टर से नज़र अंदाज, और कितनी प्यारी दीदी हैं, आप उनके करेक्टर से समझ सकते हैं। बच्चों वेबसाइट पे आपको उनका Character Sketch वगैरह सब मिल जाएगा आपको। वेबसाइट पे हम बहुत सारा मटेरियल देते हैं, फ्री में देते हैं। हाँ, पीडीएफ आपको हमसे खरीदनी पड़ेगी, उसके लिए कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा, बहुत कम पैसे हम खरीद सकते हैं। We didn't mean any harm said तो उसमें से किसी ने कहा अरे हम उसे नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते थे, मतलब ये फन उनके लिए हो गया था, और भालू वहाँ बेचारा डरा हुआ। The bear frightened the girl, अरे लड़की को डरा दिया था इस भालू ने। देखिए बच्चों अब यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई ना, क्योंकि जो बर्तन साफ कर रही थी तो वो चिल्लाती है, तो उसको चिल्लाहट देख के लोग आते हैं, और फिर आप जानते हैं जब भालू भालू चिल्लाए होंगे तो और भी लोग इकट्ठा हो गए। We wanted to scare him, scare मतलब डराना, अरे हम उसे डरा के भगाना चाहते थे। It was just a joke, अरे ये तो बस जोक था, फन था, मेरीमेंट था, अच्छा खासा मज़ा था, मस्ती थी। <laughs> इस तरह की मस्ती भाड़ में जाए। एक समझदार निकल जाता है, है ना, तो उससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है। I don't think so she said, उसने कहा अच्छा देखिए अगर वो हार्म पहुंचाता, कोई नुकसान पहुंचाता, तब तो भाई आपको भी, आ, डिफेंस में कुछ ना कुछ तो करना पड़ता, पर ऐसा उसने कुछ किया नहीं था। आई डोंट थिंक सो, मुझे नहीं लगता। Chasing a young bear into a well, मतलब पीछा करते करते तुम उसे इस कुएं में ले आए, कुएं के अंदर। यहाँ पे देखे एक्सप्लेनेशन निशान है, मुझे नहीं लगता कि तुम लोग उसे डराना चाहते थे, यानी नुकसान भी पहुंचाना चाहते थे। Luckily for him the poor bear, ये तो किस्मत की बात है कि जो बेचारा भालू है has not broken his neck, उसकी गर्दन नहीं टूटी, क्योंकि देखिए कुएं में कूदा तो कुछ भी हो सकता था। Now help me get him out, चलो मेरी मदद करो, अब हम बाहर निकालेंगे। Can someone get a ladder, कोई लैडर लेके आ सकता है। देखिए अब ये लीडर भी बन गई है, doing good, a lot of people come behind. I can said a small boy, एक छोटे लड़के ने कहा अरे मैं ला सकता हूँ, लक्ष्मण नाम था उसका। In a few minutes he was back, अब कुछ देरी में जब वो लौटा, देखिए अब वो देखिए, अब देखिए एक हमें कोई समझाने वाला ठीक से मिल जाता है, एक कोई अच्छा काम करने वाला मिल जाता है, सबकी बोलती बंद हो जाती है। अब भाई आप राक्षसी हो, एकदम बदमाशी हो तो नहीं कह सकते, अन्यथा आप लॉजिक समझोगे, समझदार होगे तो ज़रूर समझ जाओगे। तो उसी प्रकार सब लोग मदद के लिए, वही बच्चे जो बेयर को परेशान कर रहे थे उसकी मदद के लिए आगे आ गए। ड्रैगिंग लेडर बिहाइंड हिम, तो घसीटता हुआ लेडर लेके आता। वंडरफुल, बहुत बढ़िया।
मीरा ने कहा ना स्माइल्ड एट द बॉय, और उस लड़के को देख के थोड़ा सा मुस्कुराई। स्माइल मीन्स क्योंकि लड़का अब उसकी हेल्प कर रहा था, है ना, बेयर को बाहर निकालने में उसकी। तो नाइस जेस्चर, स्माइलिंग मतलब nice gesture because of the help given by this boy. This will help us rescue मतलब बचाना, द Trapped फंसा हुआ, एनिमल मतलब bear. Now help me get it into the well, अच्छा मुझे मदद करो, इसे हमें अंदर तक पहुंचाना है इस सीढ़ी को। केयरफुल, ध्यान रहे, we must not frighten the little fellow. इतनी आसानी से हमें करना है कि बेचारा जो लिटिल फेलो है, छोटा सा जो भालू का बच्चा है, डर ना जाए। बच्चों बड़ा भालू होता है ना तो बच्चों की हिम्मत ना पड़ती, बेचारा बच्चा था, छोटा था, है ना, कमज़ोर समझा तो दौड़ा लिया, कमज़ोर समझा तो दौड़ा लिया, छोटा बच्चा था ना, कमज़ोर समझा तो दौड़ा लिया। Meera looked into the well, Meera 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 looked into the well, उसने आ, Meera looked into the well, Meera दीदी ने कुएं में झांक के देखा, एंड स्पोक सूदिंगली, बहुत ही प्यार से। सूद का मतलब होता है वो जो आपको आराम दे। जैसे मान लीजिए अपने आपका अपने हाथ पकड़ा और आराम से आपके हाथ को सहलाना शुरू किया, आपका हाथ दर्द कर रहा था, सूदिंग। आपकी वॉइस आपको बहुत सांत्वना दे, आपके मन को शांति दे, सूदिंग, हल्के हल्के सॉफ्ट टच। तो यहाँ पे वॉइस में सूदिंग, उसने बहुत प्यार से बोला। देन स्लोली एंड केयरफुली, उसके बाद धीमे धीमे और ध्यान से, she and Laxman lowered the ladder, उन्होंने लैडर को नीचे तक लेके गए इनटू द वेल, क्योंकि अचानक लेके जाते तो भालू को लगता है कि इससे मुझे नुकसान पहुंचाना चाहते। ग्राउल, ग्राउल मतलब होता है गुर्राना। रम्बल्ड हिज थ्रॉट, देखिए रम्बल का मतलब है कि मतलब गड़गड़ाने की आवाज़ अंदर से, गले से, इस टाइप से। As he clawed at the ladder wildly, दरअसल वो जो सीढ़ी नीचे आ रही थी ना, तो वो सीढ़ी पे बार बार ऐसे पंजे मार रहा था कि क्या है क्या है। क्लॉड मतलब अपने पंजे से, क्लॉ मतलब पंजे। इज ही स्टिल अफ्रेड, क्या वो अभी भी डरा हुआ है, ये बच्चों ने पूछा होगा। और बच्चे एक लेसन भी लर्न कर रहे हैं, कभी कोई सिचुएशन ऐसी आएगी दीदी नहीं रहेंगी तो बच्चे उसको संभाल सकते हैं, है ना। No no said Meera softly, Meera ने प्यार से कहा नहीं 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 डर नहीं रहा। No no said Meera softly, तो मीरा ने कहा नहीं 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 नहीं, it will not hurt you, ये तुम्हें चोट नहीं पहुंचाएगा। It is just a ladder, ये तो एक सीढ़ी है। मूव बैक, पीछे हो, मेक रूम। यहाँ बच्चों रूम कमरा नहीं है, मेक रूम एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है जगह बनाओ, गुंजाइश बनाओ, थोड़ा सा स्पेस दो। मान लीजिए बेंच है और आप यहाँ पे तीन लोग बैठे हुए हैं और आप चाहिए कि भाई, या आप बस में सफ़र कर रहे हैं और आप खड़े हैं, तो अगर आपको कहना हो कि थोड़ा भाई साहब उधर हो जाएंगे मुझे भी जगह दे दीजिए, तो आप कहेंगे please make room for me also. तो कहा लैडर से पीछे हटो थोड़ा। द बेयर स्टेप्ड बैक, <laughs> जैसे वो समझ गया हो, तो प्यार की भाषा सभी समझते हैं, तो पीछे हो गया थोड़ा सा। Sniffed at the ladder, ladder को स्निफ करने लगा, क्योंकि भैया भैया जो जानवरों की जो नोज होती है ना बहुत इस्तेमाल करते हैं। क्यूरियसली मतलब वही जो मैंने शुरू में बताया था कि क्या है क्या नहीं है, है ना, तो वो समझ जाएगा कि भाई इससे कोई नुकसान नहीं। स्लोली धीरे धीरे ही ट्राइड द फर्स्ट स्टेप, उसने पहला उस पर अपना कदम रखा, देन अनदर, फिर दूसरा रखा, एंड देन तीसरा, मतलब वो चढ़ सकता, भालू जो है ना वो पेड़ पे चढ़ जाते हैं, तो वो लैडर पे चढ़ सकता था। He climb the next six step, छः कदम तक तो ऊपर चढ़ा वो लैडर पे, हम ऐसे करके When he had almost reached the middle, और जब तक अच्छा कुएं, जैसे मान लीजिए कुआं है, काफ़ी बड़ा कुआं है, तो अब ऊपर रिम बनी हुई है इसकी, तो यहाँ तक जाना है उसको, तो यही बीच में ही रुक के वो देख रहा था अब जाऊँ और फिर ये मुझे नुकसान पहुँचाएंगे, तो रुक गया, मिडिल में ही रुक गया। He stopped and looked up at the girl, और लड़की को देखने लगा। ट्रस्टिंग आईज, ट्रस्ट माने विश्वास, कि शायद देखिए कितनी मतलब मासूम भरे लाइनें हैं ये, उसकी तरफ ऐसी आंखों से देखने लगा कि शायद ये लड़की मुझे बचा लेगी, इस पर विश्वास किया जा सकता है, मैं ऊपर जाऊं कि ना जाऊं। Come up she said gently, प्यार से कहा ऊपर आओ ऊपर आओ, no one is going to hurt you, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा, कोई तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचाएगा। She stood back, बल्कि वो खुद भी पीछे हो गई कि उसे समझ में ऐसी होता है, मतलब हम खुद समझ जाते हैं कि जो हमारे पास जो एनिमल जो हमारे सामने है तो कैसे हम उसका डर दूर कर सकते हैं ना। तो बच्चे थोड़ा सा पीछे हट गए कि उसे ऐसा लगे कि हमें नहीं दिखाई देंगे तो उसे लगेगा कि भाई ये लोग पीछे चले गए हैं, अब खाली मैं ऊपर आ सकता हूँ। लक्ष्मण फॉलोड हर, तो लक्ष्मण भी उसके साथ साथ पीछे गया। They moved away from the well, तो वो लोग कुएं से दूर हो गए, अब ऊपर कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। एंड वेट करने लगे कि देखो अपना सिर निकाल के बाहर निकलता है कि नहीं निकलता। एज दे वॉच्ड एंक्ससली, बच्चों इसका प्रोनाउंसिएशन अक्सर गलत कर देते हैं, एंग एनेक्ससली वगैरह बोल देते हैं, ये एंक्ससली आप करना है, तो चिंतित होके बहुत ही है कि क्या होगा क्या होगा। The head of the bear emerged, और उसके बाद फिर उसका जो सिर था वो इमर्ज हुआ। यहाँ पे इमर्ज का मतलब होता है निकल के आना, बाहर दिखाई पड़ना, तो उसका सिर दिखाई दिया। अबव द रिम, जो मैंने रिम आपको बताई थी ना कि जो कुआं है तो कुएं के ऊपर का जो वाला हिस्सा होता है ना, तो ये रिम है। तो लैडर से बाहर उसने ऐसे झांक के देखा होगा है ना, इस टाइप से, भालू तो मुझसे बनेगा नहीं। एंड then his shoulders, फिर उसका कंधा भी ऊपर निकला, थोड़ा सा और बाहर आ गया। देन ही स्निफ्ड, फिर उसने यहाँ वहाँ सूंघा। Climbed on to the rim, और रिम पे चढ़ गया, मतलब यहाँ पे आ गया ऊपर। And leapt to the ground, और ग्राउंड पे कूद पड़ा। ही लुक्ड एट मीरा, उसने देखा दूर जो बच्चे खड़े हुए थे ना, उसको मीरा को देखा। अच्छा बच्चे जब पास नहीं आ रहे हैं, अगर पास भी आते तो फिर तुरंत यहीं कूद जाता। जब उसने देखा कि मेरे यहाँ बाहर निकलने के बाद भी कोई मेरे पास नहीं आ रहा, तो उसे समझ गया कि मुझे बचाने की कोशिश हो रही है। Go on run home now, जाओ अब वापस लौट जाओ। She said smiling at him, उसकी तरफ मुस्कुराते हुए। जेस्चर ना, वो जेस्चर समझ रहा है, जो उसके हाव भाव हैं लड़की के, समझ रहा है कि मुझे कुछ अच्छा सा ट्रीट कर रही है। The bear got to his legs and bowed, तो बेयर अपने पैरों के सहारे उसने जैसे अपना झुकते हुए सिर झुकाया। ऐसा लग रहा था जैसे गॉट टू हिज लेग्स का मतलब होता है कि अपने पैरों को इकट्ठा करके उसने थोड़ा सा नीचे अपने सिर को झुकाया, अपने पैरों पे जब ज़मीन पे आ गया था ना, तो यस ही डिड, हाँ हाँ सच में, जैसे बच्चे बाद में कहानी बनाने लगते हैं, अरे उसने लगा जैसे सिर झुकाया हो, हाँ हाँ सच में। देखिए अब ये जो हैप्पीनेस है ना, इस हैप्पीनेस में गॉडलीनेस है ना, हेल्पिंग अदर्स, मतलब ट्रू हेल्प होनी चाहिए, मतलब ऐसी नहीं कि आप किसी से एक्सपेक्टेशन में हेल्प कर रहे हो, और हेल्प नीडी की होनी चाहिए। हम्म, ज़रूरतमंदों की हेल्प होनी चाहिए, देन इट इज़ हेल्प. और अपने को भी सेफ रखना चाहिए कि वो हेल्प की वजह से पता चला सामने वाला नुकसान ना पहुंचाए। लक्ष्मण सॉ हिम बो, लक्ष्मण ने सच में उसको बो करते हुए देखा, सिर झुकाते हुए देखा। देन ही पैडेड डाउन, फिर वो चलता चलता आराम से lane to the main road, main road तक गया और वहाँ से he ran through the green large green fields. उसके बाद मैदान मिला हरी हरी घासों का और फिर वो जंगल में चला गया, मतलब गांव के आसपास जंगल रहे होंगे। तो एनिमल्स कभी-कभी जो है फॉरेस्ट एरिया से निकल के जो रेसिडेंशियल एरियाज होते हैं वहाँ पे आ जाते हैं ना। यूट्यूब पे तो आपको बहुत सारे वीडियोज़ इस तरह के आप देखते ही रहते हैं। तो ये स्टोरी थी और इस स्टोरी से आपने ज़रूर सीखा होगा, है ना। देखिए भालू, हम्म, ये रिम है चारों तरफ, यहाँ लैडर चूँकि <laughs> बाहर है पर लैडर यहाँ पे अंदर थी। तो कैसी लगी आपको स्टोरी, क्या आपने सीखा इससे? और अगर आपको वीडियो जो मैंने एक्सप्लेन किया समझ में आया तो लाइक वाइक कर दीजिएगा भाई, सब्सक्राइब कर दीजिए और लोगों को बताइए। और क्या चाहिए आप हमें कांटेक्ट करिए, सब कुछ वीडियो डिस्क्रिप्शन में रहेगा, स्क्रीन पे भी हम दिखा देते हैं। और अगर कोई डाउट है क्लियर करना चाहते हैं तो आप हमसे पेड डाउट सेशन ले सकते हैं, ऑनलाइन आप हमसे पेड क्लास अरेंज कर सकते हैं, तो उसमें हम आपको समझा देंगे, जो आपके डाउट्स हैं क्लियर कर देंगे। ऐसे क्वेश्चन आंसर वेबसाइट से ले लीजिए, और वेबसाइट के साथ साथ चैनल भी है, नोट्स एंड आंसर नाम का चैनल, वहाँ पे भी इसके आंसर्स आपको मिल जाएंगे, मटेरियल मिल जाएगा। तो इस ट्यूटोरियल यहीं ख़त्म करते हैं, अगले ट्यूटोरियल में फिर मुलाकात होगी हमारी और आपकी। So my dear learner friends, study well and take care, bye bye.